ग्रिट प्लेक्स मैच प्रेडिक्शन में मैं संजे बबलू आपके बीच में ऑस्टेलिया और भारत का मैच लेकर आया हूँ जी हाँ यह बहुत ही एहम मुकाबला है सूपर 8 का ग्रूप 1 का ऐसे मैं अगर देखें तो यह आउस्टेलिया के लिए जादा हम हो जाता है क्योंकि अब तक उनके दो वंख है और पिछला जो मुकाबला उन्होंने अफगारिस्थान के साथ गवाया है उससे यह जो ग्रूप है वो थोड़ा सा हल्चल बढ़ गई है कि क्या वो सेमिफानल पहुंच पाएगी या नहीं बात करते हैं स्थान की स्टेडियम की तो यह डैरिन समी का क्रिकेटी स्टेडियम है जो अब तक काफी मैचेस यहां पे हुए हैं पिछ अच्छी रह सकती है यहां पर बलेबाजों को रास आई है हाई स्कूरिंग मैस देखने को मिले हैं यहां और नमान लगा जा रहा है क्या स्ट्क्राइब यहां पर दोनों तेमिंगा युद्यवास करें की स्टेडियर जी इस मैच पे नजर रखेंगे और अपना अच्छा परफ़ोंच मैंगे ट्रैविश हेट के साथ पैट कमिंग्स और मार्कस स्टॉइनिस के साथ मैं एडम जंपा के साथ जाना चाहूँगा यह चार ऐसे खिलाड़ी है और इसमें अगर मैक्स्वेल का नाम आप जोड़ दें वह भी एक महातुकोड भूमका निबाज सकते हैं भारत की तरफ से रोही हेट की हम बात करें दोनों देशों के खिलाब अब तक जो मैच हुए हैं वह पांच टीट्वेंटी वर्लकप में ऐसे में भारत ने तीन जीते हैं और ऑस्टेलिया ने दो जीते हैं और यहां पर मुझे लगता है कि थोड़ा सा एक एडवांटेंज हो सकता है भारती टीम क लेकिन अगर हम देखें ऑस्टेलिया टीम की तो उनके पास एक्सपीरेंस है बड़े मैच के बड़े प्लेयर उनके पास भी है और बड़े टूर्णामेंट में कैसे वह जीते हैं यह बाखो भी उनको पता है तो कहीने कहीन मुझे लगता है कि जो यह मैच है थोड़ा सा प पेस अटेक है वह अपने आप में काबले तारीफ है मौसम की बात करें दोस्तों तो मौसम थोड़ा सा चौकाने वाला रह सकता है बारिस का साया है इस मैच पे ऐसा अरुमान लगा जा रहा है कि शायर पूरे ओवर कहीं मैच ना हो पाए और और रिडूस भी किये जाए कप्तानों का यही मानना है कि टॉस जीतने के बाद भीया पहले फिल्डिंग कर लो जो टार्गेट मिलेगा उसे हम चेस कर सकते हैं तो फिल्डिंग जो चौइस होगी क्याप्टन की वह टॉस के बाद पहली और यह देखने वाली बात होगी कि ऑस्टेलिया जो इस में बस इतना ही धन्यवाद